नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है। आई होप कि सभी प्यारे साथी खुश हैं और स्वस्थ हैं। दोस्तों, काफ़ी टाइम से जो SociO Criteria के 5 Marks हैं उसको लेकर खबरें चल रही हैं कि ये सार्वजनिक किए जाएंगे। आज फिर से चेयरमैन साहब का बयान निकलकर सामने आया है। इनका कहना है कि जो आपका फाइनल रिजल्ट होगा उससे पहले उन कैंडिडेट की लिस्ट जारी हो जाएगी जिसने 5 Marks के लिए क्लेम किया है। तो बहुत सारे साथियों का ये डाउट भी था कि जो ये 5 Marks है ये सार्वजनिक पहले किए जाएंगे रिजल्ट से या बाद में, तो आपका ये डाउट भी क्लियर हो गया होगा। आइए पूरी जानकारी देख लेते हैं। आज के न्यूज़पेपर की ये कटिंग है, तो देखते हैं क्या कुछ खदरी साहब ने बोला है। सामाजिक आर्थिक आधार के अंक सार्वजनिक किए जाएंगे और साथ में इन्होंने ये भी बताया है कि जो हमारी 7,441 पदों पर जो भर्ती निकली हुई है ये 30 Jun तक पूरी कर ली जाएगी। इसमें 40,000 विद्यार्थियों ने आवेदन किया और 33,000 इसमें परीक्षा दे पाए। अब बात कर लेते हैं जो 5 Marks हैं इनकी। तो चेयरमैन साहब का कहना है कि जो ये 5 Marks है आपके ये सार्वजनिक भी होंगे और सार्वजनिक होने के बाद अगर आपको लगता है कि किसी विद्यार्थी ने ये गलत लिए हैं, आप उसको जानते हो, तो उसके ऊपर आप शिकायत कर सकते हो, फिर पूरी उसकी जांच की जाएगी। अगर जांच उसकी सही निकलती है कि उसने गलत तरीके से लिए हैं तो उसे 3 साल के लिए भर्ती से बाहर कर दिया जाएगा। HSSC के अंडर जितनी भी भर्तियां होंगी 3 साल तक वो कोई एग्ज़ाम नहीं दे सकता। हो सकता है उसके ऊपर एफआईआर भी हो जाए। तो आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि जिसने भी अगर गलत तरीके से क्लेम किया है तो अपना वापस ले लें और जिसने सही तरीके से किया है उसे कोई दिक्कत ही नहीं है। बस यही इन्फॉर्मेशन एक आपके साथ शेयर करनी थी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स।